हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के कुछ लेटेस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। इसमें आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलने वाली, थोड़ा सा बड़ा वीडियो है बट एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पे ज़रूर आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड एक और एक चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES, इसको भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो में भी मुझे आप लोगों की मदद लगेगी। मदद लगेगी मतलब मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ यहाँ पे होमवर्क देता ही हूँ। कल के दिन का आखिरी वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पे भी मैंने आपको कुछ सवाल पूछा था कि जैसे कि, अ, जीएसटी रेट, यस कितना था, 18% लगता है किसके ऊपर, मोबाइल के ऊपर। रिक्वेस्ट की जा रही कि वो रिवाइज होकर 12% कर दिया जाए, सरकार के पास रिक्वेस्ट भेजी जा चुकी है। तो इससे रिलेटेड किन स्टॉक्स को फायदा होगा, तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में ऑलरेडी इस सवाल का सही सही जवाब यहाँ पे दिया था। सो वैसे ही इस वीडियो में भी अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पे दिमाग लगाने की ज़रूरत पड़ने वाली है। देखा गया तो कोई डिफिकल्ट नहीं है, बट जैसे मैंने आपको कहा कि रिटेल इन्वेस्टर मार्केट में फेल क्यों होता है, वो सोचता ही नहीं है, वो चाहता है कि उसको बनी बनाई चीज़ें परोसी जाए एंड वो सिर्फ यहाँ पे उन स्टॉक्स में क्या करेंगे, बाय करेंगे, फिर सामने वाला बता देगा सेल करेंगे एंड प्रॉफिट एंजॉय करेंगे। तो ये कहानी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं चलती है, कुछ हद तक चलती है। सो अगर आपको खुद मार्केट में अगर अच्छा रिटर्न कमाना है तो खुद मार्केट सीखना पड़ेगा। तो इस वीडियो में भी मैं आप लोगों को कुछ होमवर्क देने वाला हूँ। पहली वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना कौन से ऐसे सेक्टर्स रहेंगे जो कि इस न्यूज़ के चलते, जो न्यूज़ अपडेट सामने आ रहा है उसके चलते उन, उन सेक्टर में हम लोग को तेज़ी देखने को मिल सकती है एंड कौन से ऐसे स्टॉक्स रहेंगे वो भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सो अभी आप बोलोगे कौन से सेक्टर कौन से स्टॉक, चलिए समझ में तो आ गया, आप ये बातें हम लोग को होमवर्क के लिए दे रहे हो। तो चलिए टॉपिक क्या है एग्जैक्टली। सो दोस्तों किस चीज़ से रिलेटेड यहाँ पे रिकॉर्ड ब्रेकिंग वाली डेटा सामने यहाँ पे आ रहा है, तो दोस्तों वो है यहाँ पे शादी से रिलेटेड। यस, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है दोस्तों कि कोविड के कारण बहुत सारी शादियाँ ऐसी थी जो कि पोस्टपोन की गई, राइट। हाँ, कुछ लोगों ने शादियाँ की भी, बट ऐसे बहुत सारी जो हम लोग देखते थे ना शादी, शादी के जो सीजन्स रहते थे, सो मैक्सिमम डेटा के अनुसार यहाँ पे चीज़ों को चेक किया गया है कि मैक्सिमम शादियाँ क्या हो चुकी है दोस्तों, पोस्टपोन हो गई थी। एंड अभी जाकर नवंबर एंड दिसंबर में दोस्तों रिकॉर्ड ब्रेकिंग शादियाँ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी नवंबर तो यहाँ पे चल रहा है एंड दिसंबर में भी बहुत सारी शादियों के, तो ये डेटा पता कैसे चलता है, देखिए हॉल बुक होते हैं, बहुत सारे शादी से रिलेटेड जितने सारे जो बिजनेसेस रहते हैं उनमें रिकॉर्ड ब्रेकिंग हम लोगों को डिमांड देखने को मिल रही है। एंड यही ये मतलब इस वीडियो का मेन टॉपिक है। मतलब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो अभी का डेटा सामने आया था ना, मंथली डेटा की मैं बात करूँ, कितनी शादियाँ यहाँ पे हुई गई होंगी, मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों रफली 25 लैक्स दोस्तों इतने शादियाँ हुई थी अभी के अगर हम लोग डेटा के हिसाब से बात करें तो। एंड दिसंबर में तो और भी बड़ी बड़ी शादियाँ होने वाली हैं, एंड जहाँ पे बताया जा रहा है कि 30 लाख तक ये शादियाँ जा सकती है, इतना बड़ा नंबर हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों ये भी बताना चाहूँगा कि 2000 अ, पुराना अगर बात करें, 19-20 के डेटा के हिसाब से बात करें, अभी जो शादियों का डेटा अभी फिलहाल के हिसाब से देखने को मिल रहा है नियर बाय 20% ज़्यादा देखने को मिल रहा है। सो हम लोग कह सकते हैं जिन लोगों की भी पेंडिंग शादियाँ थी वो पूरे के पूरे इसी टाइम के इंतजार कर रहे थे कि कोविड कब चला जाए तो वो धूम धड़ाके के साथ शादी यहाँ पे कर पाएंगे। पहले आप सभी लोगों को पता है ज़बरदस्त रेस्ट्रिक्शन था, सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं इतना ज़बरदस्त ये डेटा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। एंड शादियों से रिलेटेड जितनी भी जो, अ, डिमांड रहती, खर्चे रहते हैं, वो भी दोस्तों उनमें हम लोग को 45% तक यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो यहाँ पे हम लोगों ने क्या करना है, ऐसे सेक्टर्स को आइडेंटिफाई करना है जो कि शादी में हम लोग कह सकते हैं जितनी शादियाँ होंगी, जितना शादियाँ का नंबर बढ़ते रहेगा, उन सेक्टर को सबसे ज़्यादा यहाँ पे फ़ायदा होगा ही होगा। सो ये दिमाग आप लोगों ने यहाँ पे लगाने हैं। एंड जानबूझकर दोस्तों, यस मैंने जानबूझकर एक दो सेक्टर स्किप किए हैं, मैं देखना चाहता हूँ कमेंट सेक्शन में कौन उन सेक्टर का नाम यहाँ पे लेता है। सो दोस्तों अभी एक एक सेक्टर को एंड उन, उनमें से देखा गया तो कुछ पॉपुलर स्टॉक्स को हम लोग यहाँ पे स्टडी करने की कोशिश करेंगे। पहले ही डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, देखिए ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बार-बार कह रहा हूँ दोस्तों, चीज़ों को सीखने की कोशिश कीजिए। अगर आप लर्निंग कर दोगे तो लर्न ऑटोमेटिकली अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। सो दोस्तों शादी की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहला जो मेन डेटा सामने यहाँ पे आता है तो दोस्तों वो आता है गोल्ड का। यस, गोल्ड मतलब यहाँ पे ज्वेलरी की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। एंड दोस्तों ज्वेलरी का भी डेटा यहाँ पे बताया जा चुका है कि पहले जो शादी के लिए जो भी ज्वेलरीज यहाँ पे लगती थी, अभी का जो डेटा यहाँ पे सामने आ चुका है उसके हिसाब से अगर हम लोग बात करें गोल्ड से रिलेटेड जो हेड बॉडी है 47% तक उन्होंने कहा है कि ज्वेलरी की डिमांड यहाँ पे मतलब बिक्री यहाँ पे बढ़ चुकी थी। अगर हम लोग अभी के डेटा की बात करें और दिसंबर में तो और भी डिमांड यहाँ पे देखने को मिल चुकी है, बुकिंग यहाँ पे हो चुकी है। सो यहाँ पे ज्वेलरीज की बात करें तो अभी देख लेना कल्याण ज्वेलर्स है, टीबीजेड है, ऐसे बहुत सारे आप लोगों को ज्वेलरी वाले स्टॉक्स मिल जाएंगे, पीसी ज्वेलर्स है। बट अगर बेस्ट स्टॉक अगर आप लोगों को आइडेंटिफाई करना है तो मुझे ऐसा लगता है तनिष्क। यस, टाटा ग्रुप की कंपनी, आप सभी लोगों को पता है टाटा का ही प्रोडक्ट है एंड इसके चलते टाइटन कंपनी को बहुत ज़्यादा फायदा होगा आने वाले क्वार्टर्स में भी। सो, इस तरीके के आप लोगों ने भी अलग-अलग सेक्टर्स एंड स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करने हैं। स्टॉक्स छोड़ दीजिए, चलो आप चाहो तो सेक्टर को भी आइडेंटिफाई करके बता दोगे तो यहाँ पे अंदाज़ा बाकी लोगों को भी आ जाएगा। ये तो एक मैंने एग्जांपल दे दिया। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली शादी की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे सूट की अगर हम लोग बात करें तो सूट तो सिला यहाँ पे ज़रूर जाएगा। तो यहाँ पे देखा गया तो टेक्सटाइल वाली कंपनियां बहुत ज़्यादा फोकस में रहेगी। सूट की अगर बात करें तो रेमंड जैसी कंपनी का डिमांड बढ़ सकता है, बट रेमंड फंडामेंटली देखा गया ठीक है, स्ट्रॉन्ग है, बट इन्वेस्टमेंट के लिए इतना सॉलिड नज़र नहीं आता है। सो अगर आप लोग चाहो तो ट्राइडेंट जैसी कंपनी की ओर आप लोग फोकस रख सकते हो, राइट, जो कि बिल्कुल नीचे अगर रॉ मटेरियल के लेवल के ऊपर यहाँ पे काम करती है। तो इस तरीके के स्टॉक्स आप लोगों ने आइडेंटिफाई करने, मैंने बार बार कहा है ना आप लोगों को कि स्टॉक मार्केट में सिर्फ स्टॉक ही सब कुछ नहीं होता है, आप लोगों को इन चीज़ों के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए, तब जाके आपकी स्किल्स इंप्रूव होगी, तब जाके आप लोग अलग विचार करके मार्केट में आगे बढ़ सकते हो। देन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये क्या है, वेबसाइट। यस दोस्तों, शादी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिलती है। अभी कौन सी वेबसाइट है, सो जीवन साथी डॉट कॉम आप लोगों ने सुना है, वो किसके अंडर आता है, इन्फो एज के अंदर। तो यस दोस्तों, इन्फो एज जैसे कंपनी के ऊपर आप लोग फोकस यहाँ पे रख सकते हो। एंड दोस्तों मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त यहाँ पे एक शॉकिंग डेटा बताना चाहूँगा, आप चाहो तो चेक भी कर सकते हो आप पुराने, अ, क्वार्टर के नंबर। तब मैंने मजाक में वो भी चीज़ बताई थी कि जब इन्फो एज के नंबर आए थे मैंने सेगमेंट वाइज रेवेन्यू चेक किया था, एंड तभी मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो उनका जो नौकरी डॉट कॉम रहता है वो बहुत ज़्यादा डिमांड में रहेगा, क्योंकि जॉब बहुत सारे लोगों के जा चुके थे, सो सर्चेस हो सकते हैं। बट मैं आपको बताना चाहूँगा जीवन साथी के सबसे ज़्यादा सर्चेस सामने आए थे, मतलब सबसे ज़्यादा इनकम जीवन साथी ने कमाया था रेदर देन नौकरी डॉट कॉम में। तो ये चीज़ भी हम लोगों को देखने को मिली थी, वो चीज़ अभी भी मुझे याद है। सो बताने का मकसद क्या है, तो यहाँ पे इन स्टॉक्स को ऐसे आप लोगों ने आइडेंटिफाई करना है, मैट्रिमोनी डॉट कॉम, इन स्टॉक्स को भी आप लोग आइडेंटिफाई कर सकते हो, सीखने की कोशिश यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे शादी की अगर बात हो रही तो जूतों की भी बात ज़रूर यहाँ पे होगी, राइट। सो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे स्टॉक मार्केट के हिसाब से, एक अच्छे स्टॉक के हिसाब से, तो बाटा इंडिया यहाँ पे सामने आता है। रिलैक्सो की बात करें तो रिलैक्सो यूजुअली जो नॉर्मल फुटवेयर रहता है उसमें हम लोग को लीडिंग देखने को मिलता है। बाटा की अगर हम लोग बात करें तो इस टाइप के शूज़ यहाँ पे ज़्यादा फेमस यहाँ पे रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों होटल, ऑब्वियसली शादी में होटल बुक होते हैं, हॉल्स बुक होते हैं, तो यहाँ पे बड़े-बड़े दिग्गज कंपनीज, बड़े-बड़े दिग्गज होटल आप लोगों को मिल जाएंगे। बट उनमें से अगर कोई अच्छे क्वालिटी वाले स्टॉक अगर आपको आइडेंटिफाई करने तो इंडियन होटल हो सकता है, ये भी टाटा ग्रुप की कंपनी है। देन अगर मैं बात करूँ आईटीसी भी उसी के अंडर आता है, आईटीसी के भी five star seven star hotel आप लोगों को देखने को मिलेंगे। सो आप चाहो तो इन स्टॉक्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो, इनके आने वाले नंबर्स में होटल का बिजनेस कितना हुआ है वो चेक कर सकते हो, तो आपको एक अंदाज़ा वहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ऑब्वियसली एक और स्टॉक रहेगा ओबेरॉय रियल्टी। ये सिर्फ यहाँ पे रियल्टी सेक्टर का काम नहीं करते, इनके भी बड़े-बड़े होटल्स आप लोगों ने देखा होगा। ट्राइडेंट तो आप लोगों ने सुना होगा, राइट, ट्वेंटी सिक्स इलेवन आप सभी लोगों को पता है, बहुत ही दुखद घटना वहाँ पे हुई थी, टेररिस्ट अटैक। सो ट्राइडेंट किसका है, ओबेरॉय बिल्डर्स का ही, वो हम कह सकते हैं ओबेरॉय ट्राइडेंट। मतलब इनके भी बहुत ब-, बड़े-बड़े five to seven star hotel सिर्फ इंडिया में नहीं, आउटसाइड द इंडिया भी है। सो ऐसे कंपनी के ऊपर आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, ऑब्वियसली यहाँ पे शादी के बाद हम लोग कह सकते हैं टू-, टूरिज्म की अगर हम लोग बात करें, जो हनीमून पीरियड रहता है तो उसके लिए भी पैकेजेस बुक किए जाते हैं। सो उनकी अगर बात करें तो इजी ट्रिप प्लानर्स, इस कंपनी के ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। अगर आप चाहो तो IRCTC, ये भी टूरिज्म कंडक्ट करता है, उसके ऊपर आप लोग फोकस रख सकते हो। मैं अगेन कह रहा हूँ, ये, ये मेरे रिकमेंडेशन नहीं, आप लोगों को सिर्फ ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है, इसके बारे में सोचो। 99% रिटेल इन्वेस्टर को इनके बारे में सोचना ही नहीं है। जैसे मैंने कहा ना, सिर्फ सर आप बता दो बाय करेंगे सेल करेंगे, पैसा आया वो हमारा, नहीं आया तो आपकी वजह से लॉस हुआ, तो उस कैटेगरी में मत आना। ये जो बोलते हैं ना दिमाग के ऊपर जो जंग लगा है उसको हट हटा दो। यहाँ पे कोशिश करो, क्या फ़र्क पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा गलती हो जाएगी और क्या फ़र्क पड़ता है, बट ट्राई तो करो। ट्राई नहीं करोगे तो फिर कैसे पता चलेगा। सो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना ऐसे कौन से सेक्टर है जो कि यहाँ से मैंने भी यहाँ पे स्किप कर दिए, जानबूझ के मैंने एक दो सेक्टर स्किप किए। अगर आप लोग दिमाग लगाओगे तो ज़रूर उन सेक्टर तक आप लोग भी यहाँ पे पहुँच सकते हो। सो वीडियो में बताने का मकसद क्या था दोस्तों कि Stock Market को आप लोगों ने इस नज़रिए से भी देखना चाहिए, तब जाके आप लोग ज़बरदस्त यहाँ पे मतलब कह सकते हैं आप लोग, मतलब बोलते हैं ना वो एक बिटवीन द लाइन वाली जो चीज़ रहती है, वो चीज़ें आप लोग वहाँ पे आइडेंटिफाई करके रिस्क लेके निवेश करके अच्छा रिटर्न कमा सकते हो। अभी एक सेक्टर और कौन सा मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, गिफ्ट वाला। यस, गिफ्ट की अगर हम लोग बात करें, अभी गिफ्ट में तो बहुत सारी चीज़ें आती है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आते हैं, राइट। ऐसी कॉमन चीज़ें नहीं चाहिए, थोड़ा सा एक्सेप्शनली चीज़ें बता देना। तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में ये चीज़ें बता देना, मैं चेक करूँगा यहाँ पे। कल के दिन बहुत ही ज़बरदस्त आंसर दिए थे बहुत सारे लोगों ने, तो आज के दिन में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे ये जो शादियों का रिकॉर्ड ब्रेकिंग वाला सीज़न देखने को यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि कोरोना के चलते सारी चीज़ें रुक गई थी, तो हमें भी देखना है कि यहाँ पे कौन से सेक्टर में ज़बरदस्त धूम यहाँ पे मचने वाली है। सो ज़रूर कमेंट सेक्शन में इसके बारे में बता देना। सो आशा करता हूँ आप लोगों को थोड़ा सा यूनिक टॉपिक यहाँ पे सीखने को मिला होगा, समझने को मिला होगा। तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।